आज हमारे किचन के अंदर बन रहे नमक पारे, तो त्योहारों की शुरुआत हो चुकी है, तो हमारे घर में मठरी और नमक पारे तो ज़रूर बनते हैं। तो अभी मैं आपके साथ में नमक पारे की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, मठरी की रेसिपी आपके साथ में बाद में शेयर करूँगी। तो हमारे घर में कैसे बनते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। तो एक परात लेंगे, उसमें मैं डाल रही हूँ आधा किलो मैदा। तो ध्यान रहे जब भी आप मठरी नमक पारे बनाएं तो उसके लिए आप पैकेट वाला मैदा का यूज़ करिएगा, खुले मैदा का यूज़ आप बिल्कुल मत करिएगा। तो ये पैकेट मैंने अभी नया खोला इसलिए मुझे इसको छानने की ज़रूरत नहीं है। यदि आपके पास खुला हुआ पैकेट रखा हो तो उसको आप छान लीजिएगा। अब उंगलियों की हेल्प से हम बीच में एक गड्ढा करेंगे, उसके अंदर मैं डालूंगी एक टेबलस्पून नमक, आधा टेबलस्पून मैं डाल रही हूँ काली मिर्च का पाउडर और एक टेबलस्पून मैं डालूंगी इसके अंदर अजवाइन। तो जब हम अजवाइन डालेंगे तो उसको हाथों से ऐसे क्रश करके डालेंगे ताकि उसकी खुशबू बहुत अच्छी आए। और यदि आपको काली मिर्च ना पसंद हो तो आप काली मिर्च को अवॉइड भी कर सकते हो। अब इस मैदा के अंदर से मैं दो टेबलस्पून मैदा निकाल लूँगी और उसके बदले मैं डालूंगी इसके अंदर दो टेबलस्पून सूजी। यदि आपको सूजी ना पसंद हो तो आप इसके अंदर से मैदा मत निकालिएगा, लेकिन हमारे घर में जैसे बनते हैं मैं वैसा बता रही हूँ। सूजी डालने से जो हमारे नमक पारे ना वो बहुत खस्ता बनेंगे। अब मोइन के लिए डाल रही हूँ मैं इसके अंदर वन फोर्थ कप से थोड़ा सा कम रिफाइंड ऑयल। अगर वजन में आप बात करते हैं, पूछना चाहते हैं तो ये पचास ग्राम है। अब सारी चीज़ों को हम अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे और इस तरीके से हम हाथों से भी रगड़ लेंगे ताकि जो इसके अंदर हमने नमक, काली मिर्च और अजवाइन डाली है वो अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए और जो मोइन हमने लगाया वो सारी मैदा के अंदर लग जाना चाहिए। और यदि इस तरीके से हम मैदा को मुट्ठी में लेके बांध के देखते हैं तो मैदा खुलनी नहीं चाहिए, एकदम से बंदी बंदी मैदा हमारी होनी चाहिए। तो इसका मतलब हमारा जो मोइन लगा है बिल्कुल परफेक्ट लगा है। तो अब हमें इस मैदा को गूंदना है। तो पहले मैं लूँगी यहाँ पे सौ एम एल पानी, मैं वो सारा डाल दूँगी और 100 एम एल पानी की मदद से मैं इस मैदा को गूंद लूँगी और बाद में मुझे ज़रूरत होगी पानी की तो मैं धीरे धीरे करके थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करती जाऊंगी। तो फ्रेंड्स, इस नमक पारे का आटा हमें बहुत कड़क नहीं गूंदना क्योंकि इसके अंदर हमने सूजी डाली है तो सूजी थोड़ी सी फूलेगी, इसलिए थोड़ा सा इसको हम सॉफ्ट आटा रखेंगे। तो देख रहे हैं आप फ्रेंड्स, मैं थोड़ा थोड़ा पानी इसके अंदर ऐड करती जा रही हूँ। तो फ्रेंड्स, इस नमक पारे के डो को बनाने में एग्जैक्ट कितना पानी लगा है वो मैं आपको नहीं बता पाऊंगी क्योंकि कोई मैदा ज़्यादा पानी सोखती है और कोई मैदा कम पानी सोखती है। तो फ्रेंड्स, 10 या 20 एम एल पानी आपको एक्स्ट्रा या कम भी लग सकता है। तो देखिए फ्रेंड्स, आटा मेरा कड़क गूंद गया, लेकिन ये परफेक्ट आटा नहीं नमक पारे के लिए। अभी ये फटाफटा आटा है। इस आटे के अगर मैंने नमक पारे बनाए तो वो अच्छे नहीं बनेंगे। तो अब मैं आटे को ना आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। आप देख रहे हैं किस तरीके से इसके अंदर आटे के अंदर क्रैक्स आए हुए हैं। तो इस आटे को मुझे अभी मसल के इसको चिकना करना है। तो फ्रेंड्स, अब मैं आटे को मसल मसल के चिकना कर रही हूँ ताकि इसके अंदर जो क्रैक्स है वो सारे ख़त्म हो जाए और हमारा आटा बिल्कुल परफेक्ट हो जाए। तो फ्रेंड्स, मैंने तीन से चार मिनट तक के लिए इस आटे को मसला था और ये आटा मेरे हाथों में भी नहीं चिपक रहा है। अब मैं इसको ढक के रख दूंगी कम से कम आधे घंटे के लिए रेस्ट के लिए, तभी हमारे नमक पारे अच्छे बनेंगे। तो फ्रेंड्स, लगभग आधा घंटा हो गया मैदा को रेस्ट करे हुए और मैदा हमारी अच्छे से सेट हो गई है। अब मैं मैदा को थोड़ा सा और मसल के इसको चिकना कर लूँगी।
मैदा को आधा घंटा का रेस्ट देने के बाद जो टेक्सचर आया बिल्कुल परफेक्ट टेक्सचर है नमक पारे बनाने के लिए। इस नमक पारे हमारे बहुत ही अच्छे बनेंगे। अब इस आटे की हम लोइयाँ तोड़ के रख लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने मैदे की लोइयाँ तोड़ के रख ली है और इसका हमने कोई वजन नहीं किया, बस अंदाजे से मैंने तोड़ ली है। अब एक लोई को हम हाथ में लेके इस तरीके से सॉफ्ट बॉल बना लेंगे। और जो मैदा की बॉल बनाएंगे उसके अंदर कोई क्रैक्स नहीं होना चाहिए, चाहो तो आप हाथों में ऑयल भी लगा सकते हो। तो इस तरीके से हमने नमक पारे की जो लोइयाँ होती है वो बना ली है।
तो इन लोई को बेलने से पहले फ्रेंड्स मैंने कढ़ाई को गैस के ऊपर रख दिया, उसके अंदर मैंने डाल दिया रिफाइंड ऑयल। वो धीरे धीरे गर्म होता रहेगा, हमें बहुत तेज़ तेल गर्म नहीं चाहिए। तो चलिए नमक पारे कैसे बनेंगे वो देखते हैं। तो मैंने एक लोई ली है और चकले के ऊपर मैंने हल्का सा ऑयल लगा दिया ताकि लोई हमारी चिपके ना। इसके अंदर हमें सूखी मैदा का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है।
और थोड़ा सा ऑयल हम बेलन के ऊपर भी लगा देंगे।
और इस लोई से जो हम रोटी बनाएंगे वो हमें बहुत मोटी भी नहीं चाहिए, बहुत पतली भी नहीं चाहिए। जितना हम पराठा बनाते हैं उतनी मोटी रोटी हम इसकी बेल लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने रोटी को बेल लिया और इसकी कितनी थिकनेस है ये रोटी को मैं आपको हाथ में लेके दिखाती हूँ। इतनी थिकनेस की हमें रोटी चाहिए नमक पारे बनाने के लिए। अब पिज़्ज़ा कटर की हेल्प से हम नमक पारों को कट कर लेंगे। आप चाहो तो चाकू का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन पिज़्ज़ा कटर से आसानी से कट जाते हैं और इक्वल शेप में कटते हैं। और नमक पारों का आपको साइज़ छोटा या बड़ा कितना रखना है वो अपने हिसाब से आप कट करिएगा। तो इस तरीके से हमने सारे नमक पारों को कट कर लिया। अभी नमक पारों को हम चकले से हटा लेंगे और एक प्लेट के अंदर ले लेंगे। तो इस तरीके से मैं दूसरी लोई को भी बेल लूंगी और उसे नमक पारे कट कर लूंगी। ध्यान रहे हमें सूखे मैदा का बिल्कुल यूज़ नहीं करना, नहीं तो हमारा जो ऑयल है वो ख़राब हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने सारे नमक पारों को कट कर लिया। अब इनको फ्राई करते हैं। तो फ्राई करने के लिए हमें तेल बहुत ही गुनगुना चाहिए और एक हम नमक पारा डाल के देख लेंगे। अगर वो बहुत फटाफट से ऊपर आ रहा है तो हमें तेल का टेम्परेचर थोड़ा डाउन करना होगा, हमें गैस को बंद करना होगा। और जो हमने नमक पारा डाला है ट्रायल के लिए वो बहुत धीरे से ऊपर आ रहा है तो हमारा जो तेल का टेम्परेचर है वो ठीक है। अब हम सारे नमक पारों को इसके अंदर डाल देंगे और नमक पारे डालने के बाद इसे हम थोड़ा सा इनको अलग अलग कर देंगे इस तरीके से हम झारे से, और इनको हम बीच बीच में पलटते भी रहेंगे ताकि नमक पारों के ऊपर इक्वल कलर आए। और इनको हम स्लो गैस के ऊपर फ्राई होने देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, धीरे धीरे नमक पारों के ऊपर कलर आने लगा। हमें बहुत ज़्यादा इनको लाल नहीं करना है क्योंकि जब इसको हम प्लेट के अंदर निकालेंगे तब भी इसके अंदर कुकिंग का प्रोसेस चलता रहता है और इसका कलर और भी डार्क होता रहेगा। जब इनका कलर गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तब इसको हम बाहर निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, जो कलर हमें चाहिए था नमक पारों का वो आ गया। इनको अब हमें प्लेट में निकाल लेते हैं, एकदम परफेक्ट कलर है। और फ्रेंड्स, जब ये नमक पारे ठंडे होंगे तो इसके अंदर एक शेड डार्क कलर अपने आप आ जाएगा। तो अब हम दूसरा बैच भी डाल देते हैं नमक पारों को फ्राई होने के लिए। तो धीरे धीरे हमारा सेकंड बैच भी फ्राई हो गया, इसको भी हम प्लेट के अंदर निकाल लेते हैं।
और आपको इनके ऊपर चाट मसाला डालना हो तो जब ये गर्म हो तभी इसके ऊपर आप डालिएगा, तो चाट मसाला अच्छे से कोट हो जाएगा।
अभी नमक पारों को हम एक प्लेट में रखेंगे, उसके बाद इसे हम ठंडा करेंगे। और जब ये पूरी तरीके से ठंडे हो जाएंगे तब इसे हम एयरटाइट बॉक्स के अंदर रखेंगे। ये एक महीने तक बिल्कुल ख़राब नहीं होते हैं।
तो फ्रेंड्स, इस दिवाली पे इन नमक पारों को आप ज़रूर बनाइएगा, ये बहुत टेस्टी और खस्ता बनते हैं। तो मिलते हैं आपसे एक नई रेसिपी के साथ में, तब तक हैप्पी कुकिंग।